हेलो दोस्तों, आज है जनवरी की नौ तारीख और हम आए हैं एक ऊँची पहाड़ी में। आज हम देखेंगे सनराइज। Himachal Pradesh में सर्दियों में जो सूर्य उदय होता है, वो एक संतरी रंग का लालगी लिए हुए होता है। पहाड़ों के बीच से उगता हुआ सूरज बहुत ही प्यारा लगता है। हालाँकि आजकल थोड़ा सा बारिश और बर्फबारी ना होने के कारण आसमान साफ नहीं है, लेकिन फिर भी सवेरे सवेरे सूर्य उदय बहुत ही प्यारा देखने को लगता है। बहुत ही शानदार। शहरों में तो पूरी तरह से प्रदूषण होता है। प्रदूषण के बीच सवेरे का सूर्योदय देखना बहुत ही मुश्किल हो जाता है और कई लोग सूर्य उदय के बाद तक सोते रहते हैं तो उनको भी सूर्य उदय देखने से जो आनंद आएगा वो देखने से वो चूक जाते हैं। बहुत ही प्यारा व्यू है, गोल गोल सा और संतरी रंग का लालगी लिए हुए सूरज, आसमान भी पूरी तरह से इसने संतरी कर दिया है। इस वीडियो को 10 मिनट का बनाया गया है, लेकिन इसे थोड़ा सा ज़्यादा स्पीड में चलाकर इसे तीन मिनट का ही रखा गया है, इसलिए आपको इस वीडियो में थोड़ी सी क्लिपें स्पीड में चलती हुई भी दिखाई देगी। Himachal Pradesh घूमने के लिए एक सर्वोत्तम जगह है और यहाँ सवेरे जब आप आँख खोलेंगे और सवेरे सोने के वक्त तक भी यहाँ नए नए दृश्य देखने को मिलते रहते हैं। बहुत ही सुंदर व्यू, पहाड़ों के ऊपर से एक बड़ा सा आग का गोला निकलता हुआ, इसको देखकर तो मन बहुत ही आनंदित हो रहा है। हालाँकि सवेरे सवेरे आजकल जनवरी के इसमें ठंड भी काफ़ी है, लेकिन जैसे जैसे अब धूप शरीर पर पड़ रही है वैसे वैसे थोड़ी सी गर्माहट भी आनी शुरू हो चुकी है। आजकल खेतों में पाला भी पड़ा है और पाले की वजह से बहुत ठंड भी हो जाती है, लेकिन जैसे ही धूप लगती है पाला गलना शुरू हो जाता है और धूप की वजह से जो तापमान में ठंडक होती है वो भी ख़त्म हो जाती है। बहुत ही शानदार व्यू दोस्तों, आप कोशिश करिए सवेरे जागने की ताकि आप ये प्यारा सा सूर्योदय देख सकें।